Bilkis Bano murder and rape case में 11 अभियुक्तों या अपराधियों को माफ़ीनामा देकर रिहा कर दिया गया। भारत के पिछहत्तरवें आज़ादी के अमृत महोत्सव में भारत की जनता को Gujarat सरकार की ये भेंट रही। ये remission या माफ़ीनामा होता क्या है, पहले आप हम जान लेते हैं। लीगल टर्म में remission का मतलब है कि किसी भी तय की हुई सज़ा को कम कर देना या माफ़ कर देना बिना उस नेचर ऑफ पनिशमेंट को चेंज किए हुए। ये remission का पावर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को आर्टिकल 72 के तहत, governor of any state article 62 of constitution of India और state government को सेक्शन 432 और 433 सीआरपीसी के तहत दिया गया है। Gujarat सरकार ने अपने इसी state government के remission पावर को यूज करके 11 अपराधियों को बाइज्जत बरी या माफीनामा या उनका सेंटेंस रेमिट कर दिया गया। ये पूरा मुद्दा remission का है क्या, बिल्किस बानो थी कौन, है कौन, क्या घटनाक्रम है, आइए जानते हैं। 28 मार्च 2002 बिल्किस बानो एक 21 वर्षीय मुस्लिम महिला, प्रेग्नेंट महिला, अपने 17 और मुस्लिम परिजनों के साथ अपने गांव दाहोद जिले के गांव से भागकर दूसरे गांव चली जाती हैं, क्योंकि उस गांव में दंगा फैल जाता है। ये दंगा साबरमती एक्सप्रेस में जो आग लगा था उसका आफ्टरमैथ था। और गौरतलब ये भी है कि दाहोद जिले के इस गांव में जहां बिल्किस बानो रहती थी, वहां पे उसके पहले भी बकरीद के दिन यहाँ पे दंगे फैलते हैं और यहाँ पे गांव को जलाने की कोशिश की जाती है, क्योंकि यहाँ पे मुस्लिम आबादी ज़्यादा थी। 3 मार्च 2002 को 20 से 30 लोग छप्परवाड़ गांव में जा करके इस 17 मुस्लिम परिजन को बिल्किस बानो सहित अटैक करते हैं। रेप होता है, मर्डर होता है, गैंग रेप होता है और 8 मुस्लिम की जानें वहीं चली जाती हैं, 6 जन मिसिंग हो जाते हैं और सिर्फ 3 जन, एक बिल्किस बानो, एक 5 साल की बच्ची और एक मेल विक्टिम बच जाता है। बिल्किस बानो को जब होश आता है तो अपने आप को नग्न अवस्था में पाती है। पास ही में एक आदिवासी महिला से वो कपड़ों की गुहार लगाती है, अपने नग्न अवस्था को कपड़ों से ढककर पास ही के थाने में रपट लिखाने चली जाती है। सीबीआई कहती है कि जो ऑफिसर ये रपट लिख रहा था उसने फैक्ट्स को डिस्टॉर्ट करके, तोड़ मरोड़ करके लिखा ताकि अक्यूज्ड को बचाया जा सके। एनएचआरसी ने गुहार लगाई, सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया कि सीबीआई जांच हो और सीबीआई स्पेशल कोर्ट नियुक्त होती है।
इस मामला चलने के दौरान सीबीआई ने बताया पोस्टमार्टम के दौरान भी बॉडीज के साथ छेड़छाड़ की गई। जो आठ मुस्लिम मारे गए थे उनके बॉडी से सर अलग थे या गायब थे, अगर मैं सही कहूँ, ताकि बॉडी को आइडेंटिफाई नहीं कर दिया जाए। ये बता दूं कि चार्जशीट में 19 लोगों को अपराधी घोषित किया गया था। जनवरी 2008 में सीबीआई ने 11 अपराधियों को अभियुक्त किया कि उन्होंने गैंग RAPE aur MURDER जैसे जघन्य अपराध किए हैं। 19 में से 11 को इसलिए मैं कर रहा हूं क्योंकि उसमें से 7 जन को एविडेंस ना होने की वजह से रिहा कर दिया जाता है और एक जन का ट्रायल चलने के दौरान मृत्यु हो जाती है। जैसा कि मैंने कहा कि प्रेसिडेंट, गवर्नर और स्टेट गवर्नर को, स्टेट गवर्नमेंट को ये पावर है कि वो किसी भी सज़ा को रेमिट कर सकती है, उसी तरह ministry of home affairs convicted prisoners के लिए कुछ-कुछ गाइडलाइंस बताती है। 2014 और मई 2022 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स एक गाइडलाइन बाहर करती है जिसमें कहती है कि कोई भी अपराधी अगर वो murder, rape, gang, gang rape के अभियुक्त हैं और सज़ा काट रहे हैं तो उन्हें किसी भी तरह का माफ़ीनामा नहीं दिया जाएगा। पर इस केस में ये माफ़ीनामा Gujarat सरकार ने दे दिया। ये हुआ कैसे? इसमें से जो एक अभियुक्त थे, एक अक्यूज थे, राधे श्याम ने सुप्रीम कोर्ट में गुहर लगाई, कहा कि मुझे माफ़ीनामा दिया जाए, मैंने अपना 14 साल पूरा लाइफ इंप्रिजनमेंट काट लिया है। सुप्रीम कोर्ट में ये गुहर लगाने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपको ये सज़ा माफ़ करने का पावर Gujarat सरकार के पास है। Gujarat सरकार इसलिए क्योंकि घटना वहां घटी थी, पर गौरतलब यह है कि केस की सुनवाई बॉम्बे में हुई थी। जब सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दिया तो state government of Gujarat ने गोधरा डिस्ट्रिक्ट के कलेक्टर के नेतृत्व में कमेटी बनाई। उस कमेटी ने ये 11 अपराधियों को घोषित कर दिया कि ये बाइज्जत बरी होकर के बाहर आज़ादी से जा सकते हैं। इसमें एक टेक्निकल पॉइंट ये आती है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की 2014 और 2022 की गाइडलाइन इन पर लागू इसलिए नहीं होगी क्योंकि स्टेट वर्सेस हरीश में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि 1978 की जो गाइडलाइन है उसमें कहा गया है कि अगर कोई अपराधी माफ़ीनामा remission मांगता है तो उसे दे दिया जाएगा अगर उसने अपनी तय की हुई सज़ा काट ली हो।
यहाँ पे ये जजमेंट इसलिए लागू हुआ, ये 78 का सर्कुलर इसलिए लागू हुआ क्योंकि राधेश्याम ने जो पिटीशन सुप्रीम कोर्ट में किया था उसमें उसने कहा कि जब ये सज़ा अनाउंस हुई 2008 में, तब मुझ पर 78 का सर्कुलर ही लागू होता था, इसीलिए राधेश्याम बाइज्जत बरी कर दिया गया state government of Gujarat के तहत के पावर के अंतर्गत, और उसके साथ साथ और 10 अपराधी भी। बहुत ही अजीब विडंबना है, जहाँ पे हम भारत माता को एक औरत का स्वरूप मान रहे हैं, जहाँ पे देवियों को पूजा जाता है, वहीं पे आज हमारे 75वें अमृत महोत्सव में उन 11 अपराधियों को छोड़ दिया गया जिसको स्पेशल सीबीआई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने, सबने दोषी करार दिया था। ये वीडियो मैं ख़त्म करूंगा, बस ये 15 अगस्त 2022 को मोदी जी का ये भाषण सुन लीजिए। धन्यवाद।
नारी को अपमानित करने वाली हर बात से मुक्ति का संकल्प ले सकते हैं।